भक्ति योग को करने का एक सही तरीका है और अनन्य गलत तरीके हैं। भक्ति योग योगों में सबसे सरल है। सबसे कठिन है ध्यान, फिर मध्यम कठिनता का है कर्म, और सबसे सरल कोई भी कर सकता है वो है भक्ति। शरीर वाक मनोभिर यत कर्म प्रारब्धते नरा। शरीर, वचन और कर्म से जो मनुष्य कर्म करते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, सात्विक, राजसिक या तामसिक कर्म। तो जो तामसिक कर्म है उसको आप गलत ना समझें। तामसिक मतलब कि तमस में लीन है, वो ज़्यादा सही गलत आ, की सोच नहीं करता है, धर्म की परवाह नहीं करता है और एक ही चीज़ को आ, अनुगमन करता चला जाता है। ये तमस है। अब ये सही चीज़ का अनुगमन कर रहा है कि गलत चीज़ का अनुगमन कर रहा है, ये उसके क्वालिटी ऑफ वर्शिप, उपासना पे निर्भर करेगा। देवता की भी पूजा कर सकते हो, दानव की भी पूजा कर सकते हो, शक्तियां वैसी ही आप में आ जाएंगी। तो भक्ति योग करने के लिए तीन चीजें परम आवश्यक है: भाव, विभोर और आनंद। भाव, विभोर और आनंद, ये जब तीनों चीजें आपकी भक्ति में मौजूद हैं तब आपकी भक्ति सर्वश्रेष्ठ क्वालिटी की हो जाती है। ये उच्च स्तर की जो भक्ति करेंगे इससे आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो इसीलिए आज आपको मैं इस तकनीक के बारे में थोड़ा बताऊंगा कि कैसे करनी है भक्ति योग। पहली चीज़ है भाव। भाव को बोलो इमोशन। क्या आपके अंदर वो फीलिंग्स, आपको कैसा फील करते हैं जब आप भक्ति का काम करते हैं। और भक्ति को करने का सबसे सही तरीका है वाक, क्योंकि मन में होता है ध्यान या विचारों में बोलिए ध्यान होता है, शब्दों से बहुत मंत्र होते हैं, आपके ये स्तोत्र होते हैं, हनुमान चालीसा हो गया, तो ये शब्दों का जो गेम है वो मोस्टली भक्ति योग का है। और तीसरा ऑफ कोर्स शरीर है आपका, जिससे आप कर्म करते हैं, तो वो आपका निष्काम सकाम कर्म जो भी कह लीजिए वो होता है। तो इसीलिए भक्ति योग में ज़्यादा वचन वाक की महत्ता है। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ कि आ, भाव, विभोर और आनंद, ये जो तीन चीज़ें आपको इंक्लूड करनी है अपनी भक्ति में, उसको करते समय पार्टिसिपेशन की फीलिंग आती है। इसीलिए आपको पार्टिसिपेट करना बहुत ज़रूरी है। एक इंसान है जो हनुमान चालीसा बजा रहा है और एक इंसान है जो हनुमान चालीसा सुन रहा है। सुनने वाले को भी प्रभाव मिलेगा, उसके माइंड में वो लूप्स इम्प्रिंट होंगे। लेकिन जब आप गाने लगते हैं, जब आप एक एक्टिव सक्रिय पार्टिसिपेंट बन जाते हैं, तो आपको जो फ़ायदा मिलता है और आपका जो नेचर चेंज होता है वो ज़्यादा होता है। इसीलिए माइंडलेसली चैंट करते रहिए दिन दिन रात। जब भी आपको मौका मिले, खाली बैठे हैं, बोर हो रहे हैं, आप लगाइए हनुमान चालीसा फेवरेट अपना और चैंट करें। और नहीं तो कोई भी नॉर्मल गाना लगा के आप चैंट कर सकते हैं। और यहाँ पे आती है भाव की बात। कई आप देखेंगे बॉलीवुड के गाने भी मैंने यूज़ किए हैं भक्ति में। उसका कारण ये है कि भगवान इस चीज़ की परवाह नहीं करते हैं कि आप उनको किन शब्दों से बुलाते हैं। भगवान अगर आप उसके रिदम को अच्छा पसंद करते हैं, वो रिदम और मेलोडियस है, तो भगवान इससे दुखी नहीं होते हैं। भगवान खुश होते हैं कि आपने उनका स्मरण किया। मन में क्या भाव है, क्या प्रेम है, वो आपकी जो इमोशंस है ना, भावनाएँ, वही दर्शाती हैं कि आपकी भक्ति की क्वालिटी क्या है। ये चीज़ है भाव। भाव में तो कई लोग रोने लगते हैं, आँखों से आँसू गिरने लगते हैं। हम लोगों से नहीं हो पाएगा क्योंकि उतनी ज़्यादा अटैचमेंट हम लोग रियलाइज़ नहीं कर पाते हैं, क्योंकि शरीर से बहुत जुड़े हुए हैं। पर जो ऊँचे स्तर पर चले जाते हैं, चैतन्य महाप्रभु, रामकृष्ण परमहंस, इनकी भक्ति एक अलग ही लेवल की होती थी। तो इसीलिए आ, ये किसी को दिखाने वाली बात नहीं है कि सवेरे उठ के आपने घंटी बजाना स्टार्ट कर दिया। आपको अंदर से आना चाहिए। जो भी आप मंत्र उच्चारण कर रहे हैं, चालीसा स्तोत्र पढ़ रहे हैं, आ, वो आपके अंदर से आना चाहिए। नहीं तो आप अपना जो फेवरेट म्यूज़िक है उसको लगाकर वही गाने लगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन भाव होना बहुत ज़रूरी है। मन में प्रभु का स्मरण हो, उनका एक पिक्चर बने। एक ही तरह का पिक्चर लगा लो अपने लैपटॉप स्क्रीन पर, फ़ोन में, और उसी को रोज़ देखते रहो। देखते रहोगे ना तो उसमें आपको एक मन में, स्मृति पटल में आपको एक इमेज बन जाएगा और वही आपको बार बार रिपीट होगा जब आप अपने शिव भगवान का सोचते हो या हनुमान जी का सोचते हो। एक बड़ा पोस्टर लगा लो अपने रूम में खिड़की के पास, उसी को नज़र पड़ती रहेगी। दिन रात जब नज़र फ़ोन पे पड़ती है तो शिव भगवान दिखे आपको, लैपटॉप पे लगाते हो तो वही वाला बड़ा फ़ोटो डेस्कटॉप वॉलपेपर दिख जाता है, दीवार पे देखते हो तो भगवान का लगा हुआ है। अब तुम जाओगे कहाँ? आपकी तो natural, unnatural, temporary, permanent, परोक्ष, प्रत्यक्ष, हर तरीके से आप में इम्प्रिंटिंग हो रही है कि एक पिक्चर आपके मन में बन जा रहा है। अच्छा, ये जो पिक्चर बन जा रहा है, अब भाव से कनेक्ट कर दीजिए। आपको बॉलीवुड म्यूजिक में मजा आता है तो हाले दिल आप गाइए, लेकिन आप शिव भगवान का स्मरण करके गाइए। उसमें लड़के लड़की को घुसाने की कोई ज़रूरत नहीं उस समय। ये ये भक्ति है। नहीं तो अगर आपने किसी और का पिक्चर लगा लिया उसमें, तो आपकी इमोशन उस इंसान के प्रति प्रति स्ट्रांग हो जाएंगे और आपकी भक्ति उसमें चली जाएगी। अब आप यार वन वोल्ट वाले सॉकेट में डालोगे, प्लग लगाओगे, जो भी है, तो कितना लाइट देगी? ये होता है जब आप किसी और इंसान से ज़्यादा उसमें मोहब्बत करने में कोई बुराई नहीं है, करें जितनी दिल लगी करनी है, लेकिन उससे आपको कुछ मिलना नहीं है क्योंकि वो पावरफुल सॉकेट नहीं है। अब आप परम परम पूज्य जो पर, परमात्मा है उनमें लगाइएगा जिसने सृष्टि का सृजन किया है, तो उसमें पावर बहुत है। हल्का सा भी एक लगाओगे तो खतरनाक आपको मिलेगी एनर्जी। अब जिसमें एनर्जी ही नहीं है उसमें आप घुसे जा रहे हैं, लगे जा रहे हैं, तो फिर कुछ आपको हासिल नहीं होगा। अगर आप सोच रहे हैं कि जीवन में उत्थान हो, मेरा ये जो पंच भौतिक शरीर है ये मिट जाएगा, आ, तो अगर आपको समय को अपना यूटिलाइज करना है तो भक्ति करें। बोर हो रहे हैं तो बिल्कुल भक्ति योग में लग जाएं। तो मित्रों, ये पहला पॉइंट था भाव, इमोशन। इसमें इंटेंस इमोशन होना चाहिए। कई बार तो आंखों से आंसू गिरने लगते हैं कई लोगों के, ऐसा भाव होना चाहिए। शब्दों का कोई विशेष फर्क नहीं पड़ता है। ऑफ कोर्स हनुमान चालीसा पढ़ोगे तो उसमें ज़्यादा आपको मज़ा भी आता है और शब्दों का भी वो है। लेकिन अगर आप नहीं कर पाते हो तो भी जो बॉलीवुड सॉन्ग है, कोई इंग्लिश सॉन्ग है, भाई जो शब्द आपको रिदम, जो रिदम आपको पसंद आती है उसमें आप कर लें, उसमें कोई पाबंदी नहीं। दूसरा पॉइंट है विभोर का। विभोर से मेरा तात्पर्य है कि आप उसमें डूब चुके हैं, अनुरक्त हो चुके हैं। You are steeping in the melody of whatever भाव you have. आपने एक इमोशन या भाव तो जनरेट कर लिया, अब वो कितना इंटेंस भाव है, कितनी ज्यादा आपको ग्रैपल कर लेता है, ये विभोर है। तो इंटेंसिटी मेरे लिए विभोर है, और इंटेंसिटी जब ओवरवेल्म करती है तो उसको मैं विभोर कहता हूं, क्योंकि आप पूरी तरीके से डूब चुके हैं उसमें। तो ये होगा सबसे बड़ा इसका साइन है। वीडियो गेम्स का एग्जाम्पल देता हूं। बच्चे जो वीडियो गेम्स खेलते हैं, एक एक घंटे, दो दो घंटे देखिएगा लैपटॉप पे, आईपैड पे खेल रहे हैं, पता ही नहीं चलता है कि दो घंटे कब खत्म हो गए। क्रिकेट खेलने गए तो तीन घंटे ऐसे निकल गए, समझ में ही नहीं आया। तो ये आप विभोर हैं उसमें। तो आपको ऐसे ही विभोर हो जाना है भक्ति में। जो भी गाने लगाएं, हनुमान चालीसा पढ़ें, पढ़ते हैं तो समय पता चला ही नहीं, एक घंटे निकल गए, दो घंटे निकल गए। जब ऐसी स्थिति में आ जाओगे ना, तो आपकी भाई नैया पार लगने वाली है बहुत ही जल्दी, क्योंकि आपको अब तो अब समय का ही ध्यान नहीं है, आप समय के अतीत हो रहे हैं, कालातीत हो रहे हैं।
कालाधीन नहीं है आप कि काल आपका, ओ अभी तो पाँच मिनट हो गए हैं, अलार्म लगा लिया है मैंने, छः मिनट में मैं तो उठ जाऊँगा, बिना अलार्म बीप करेगा। नहीं, आपको तो पता ही नहीं चलता है कि दो घंटे हो गए मैंने ये काम कर रहा हूँ, ईश्वर की जो आराधना कर रहा हूँ, स्मृति है। तो ये विभोर की स्थिति है, एक्सट्रीम इंटेंस जो आपका इक्विवोशन है, भगवान को आ, आ, आप बुला रहे हो, इन्वोकेशन है, वो एक्सट्रीम इंटेंस इन्वोकेशन, वो है विभोर। तो इसीलिए इंटेंस रखिए ताकि समय का तो पता ही नहीं चलता है और आनंद इतना आता है कि भाई रम रहे हैं उसमें। तो ये विभोर हो गया। तीसरा है आनंद। ऑफ कोर्स मैंने वर्ड यूज कर दिया। आपको याद होगा मैंने बताया था कि सोल या आत्मा की दो चीजें होती हैं, दृष्टा होता है और एक भोक्ता होता है। तो भोक्ता वाला जो एंजॉयर है वो आपका भक्ति में उजागृत होता है और दृष्टा जो विटनेसर है वो ध्यान में एक्टिवेट होता है। तो इसीलिए भक्ति में एंजॉयमेंट तो आना चाहिए। भाई तकलीफ में गाना गा रहे हो, टाइम देख देख के हर एक पंद्रह सेकंड बीस सेकंड में, तो फिर आप ये खुद भी आप परेशान हो रहे हैं और अपने इष्ट देवता को अभी अपमान और परेशान करा रहे हैं। तो ये ना करें। आपके लिए आ, समय इम्पॉर्टेंट होगा, लेकिन ये भी इम्पॉर्टेंट है कि आप जब ये करें तो टोटल सरेंडर भाव से करें, क्योंकि भक्ति में आप एक अपना हायर बेटर वर्जन, आपसे जो बेटर है, जो आप अपना स्वरूप चाहते हैं, वो परम स्वरूप प्राप्त करना चाहते हैं, तो उसकी जब आप बात कर रहे हैं, उसके बारे में जब बखान कर रहे हैं, तो वैसे ही बखान करें जैसे आप कोई सुंदर लड़की की ब्यूटी के बारे में बखान करते हैं। आपके शब्द तो रुकते ही नहीं है, कविताएं, शायरी, दुनिया भर की कथाएं लिख गए हैं लोग, लोगों की प्यार मोहब्बत सुंदरता पे। तो वैसा ही होना चाहिए कि ये जो एट्रीब्यूट्स आपके इष्ट देवता में हैं, हनुमान में, शिव में, राम में, कृष्ण में, वो तो इररिप्लेसेबल है। आ, तो अगर ऐसे आप में आ जाएंगे, ऐसी आप में फीलिंग आ जाएगी, तो आप आनंद विभोर भी हो जाएंगे। भाव विभोर हो गए और अब आनंद विभोर हो गए। अच्छा, भाव तो दुख का भी हो सकता है। आंखों में से आंसू गिर रहे हैं तो थोड़ा सा दुख तो हुआ है कि आपने मेरे लिए इतनी तकलीफ ली। आ, जैसे यीशु मसीह को बोलते हैं कि उन्होंने इतनी तकलीफ ली, जो भी आ, आ, पापी थे उनके पाप अपने आप ऊपर ले लिया। ऐसे ही बोलते हैं कई हमारे यहाँ जितने भी अवतार हुए उन्होंने दूसरों के पाप नाश किए, तो उनको तकलीफ तो होती है अवतरित होने में, लेकिन वो हमारे लिए करते हैं क्योंकि हम उनके बच्चे हैं। तो ये भाव हुआ। भाव में ज़रूरी नहीं है कि आपको हंसी आ रही है या आपको बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस फील हो रहा है। एक भाव में स्ट्रांग सेंस ऑफ कनेक्शन है और एक भावना है जो बहुत स्ट्रांग है। माँ की पुत्र के प्रति हो सकती है, पुत्र की माँ के प्रति हो सकती है। तो वो भावना भाव है, जब उसमें पूरी तरह से डूब जाओगे तो आप विभोर हो जाओगे और फिर लास्ट में आपको आनंद आने लगेगा। कई लोगों को सिगरेट स्मोकिंग में भी आनंद आता है, दारू पीने में भी आनंद आता है और ये सब करने में भी आनंद आता है। सारे आनंद के रूप हैं, देख रहे हैं आप, आनंद सबको आ रहा है, कोई सात्विक काम है और कोई वहां तामसिक काम है। लेकिन ये भक्ति एक ऐसा दिव्य तमस है कि ऑल्दो आप क्वेश्चन नहीं करते हो, अनक्वेश्चन सरेंडर है, अनन्य चेता अनन्य भक्ति, हर समय ईश्वर के भावना में विभोर रहना। लेकिन वो क्योंकि दिव्य है तमस शिव का, वो आपका इंप्रूवमेंट करा रहा है। हमारे ये जो सत्व रजस तमस गुण पृथ्वी पे काम करते हैं, उससे ऊपर उठ के है दिव्य तमस। इसीलिए शंकर जो करते हैं एक्सट्रीम में करते हैं। रॉ एक्सट्रीम फॉर्म का अगर आपको एनर्जी चाहिए तो वो शिव भगवान के अंदर है और इसीलिए आपको उसमें आनंदित होना पड़ेगा। आनंद होना क्या पड़ेगा, आप आनंदित होते हैं, वो उसका आउटकम है एक तरीके से। जहां भाव लगाओगे और उसको इंटेंस करोगे, विभोर करोगे, अंततः आनंद में घुस जाओगे। तो इसीलिए बोलते हैं ना, सबका आनंद अलग है। किसी को सिगरेट में मजा आता है, किसी को दारू में मजा आता है, किसी को नारी में मजा आता है, किसी को ईश्वर में मजा आता है। सूफी संत देख लो, अपने में ही रमे पड़े रहते हैं। तो इसीलिए सबका आनंद अलग है। आप कंपेयर नहीं कर सकते कि भाई ये दारू वाला सिगरेट वाले से कहीं ज़्यादा मजे तो नहीं कर ले जा रहा। यार जब तक आपने दोनों नहीं किया है, तीनों नहीं किया है और चारों नहीं करेंगे सूफी संत वाले काम, तब तक आपको कैसे पता कि श्री श्री रविशंकर ज़्यादा मजे ले रहे हैं। आपको तो कुछ हो नहीं रहा, आप तो ऐसे ही रोज़ आठ से पाँच काम पे जाते हैं, रात को थोड़ा मोहब्बत मचाते हैं और सो जाते हैं। तो आपकी लाइफ तो सबसे ज़्यादा दुखी वाली है, ये आपको क्या पता, पर आप उसी में लगे पड़े हैं, उसी सिक्लिकल तामसिक स्केड्यूल में फंसे पड़े हैं, तो आपको पता ही नहीं है। जब तक कंपेयर नहीं करोगे कैसे पता चलेगा कि तुमसे कोई ज़्यादा मजे तो नहीं ले जा रहा। तो इसीलिए आनंद जो हमारा आत्मा का स्वरूप है वो सबसे ज़्यादा जागृत होता है भक्ति में। और यही भाव, विभोर और आनंद, ये तीनों चीज़ें जब आपकी भक्ति में मौजूद हैं तो फिर आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता है। कफ प्रवृत्ति की जो लोग होते हैं उनके लिए भक्ति योग बहुत अच्छा काम करता है, क्योंकि उनमें शांति से बैठकर ध्यान करने की जो टेंडेंसी है वो वीक होती है। कई बार शरीर थोड़ा अगर कमज़ोर हो तो आप ज़्यादा फिलैंथ्रोपी, चैरिटी के काम नहीं कर सकते हैं, तो उस केस में लीडरशिप एबिलिटीज़ अगर आप में नहीं है तो आप कर्म योग में आगे बढ़ना थोड़ा मुश्किल है, तो भक्ति कर ले जाएं। भक्ति एक ऐसी चीज़ है कि बेड रिडन, मरनासन, कैंसर का पेशेंट भी कर सकता है और एक बहुत धनी धनाढ्य पुरुष जो महल में रहता है वो भी कर सकता है। पर आपको चाहिए क्या, इसमें एक बिलीफ कि मुझसे कोई एक बेटर वर्जन है जो मेरा ही वर्जन है, इसीलिए ईगो का आपने उठा उड़ा, उड़ा दिया, क्योंकि मेरा तेरा नहीं रह गया, मैं ही तो हूँ हर जगह, वन विदाउट द अदर. ये जो ब्राह्मण का स्वरूप है उसमें आप भक्ति में एक्टिवेट होता है। और जब आपने ये मान लिया कि भगवान इष्ट देवता मेरे, मेरा हायर बेटर टुमारो का वर्जन है, तो फिर भाई आपको ईगो शेम क्या कि मैं किसी और की भक्ति कर रहा हूँ। कई लोगों को मैंने देखा ये गिल्टी फीलिंग आ जाती है कि ओ जी मैं दूसरे की भक्ति कैसे कर लूँ, मेरे से श्रेष्ठ कैसे कोई हो सकता है। ये आपकी ईगो, ईगो का अंधकार है, ये अहम का अहंकार है, और इसीलिए ये धीरे धीरे छट जाता है। भक्ति करोगे, थोड़ा बहुत गाना गाओगे तो दो चार दिन में आपको थोड़ा फर्क आने लगेगा। जब आप समझ जाते हैं कि आप में और इष्ट देवता में तो फर्क ही नहीं है, वही तो आपका वर्जन है, और वही क्वालिटीज आप में आने लगेंगे। धीरे धीरे आप में जो हनुमान की ताकत है वो घुसने लगेगी। अगर आप शिव में घुसेंगे तो शिव की जो ताकत है वो घुसेगी। Shiv is raw undiluted extreme version of Divya tamas, बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम एनर्जी है, तो उनको हैंडल करने की ताकत होनी चाहिए आप में। uh, कई बार uh, रुद्र का रूप ले लेते हैं शिव, तो इसीलिए थोड़ा सावधान रहने की ज़रूरत है कि आप उसको हैंडल करने की ताकत रखते हैं कि नहीं। और हनुमान जी तो आपके थोड़ा सात्विक, राजसिक और तामस तीनों का बहुत अच्छा सम्मिश्रण है, तो बैलेंस्ड व्यू बहुत उनका है, ज़्यादा एक्सट्रीम रॉ रूप में नहीं जाते हैं शिव की तरह, अंश अवतार हैं क्योंकि शिव के वो, तो इसीलिए आपको वो एक बैलेंस्ड रूप मिलना है तो हनुमान जी के पास मिल जाता है। तो आपकी जैसी श्रद्धा है, आपका जैसा पोटेंशियल है, आपकी जैसी इच्छाएं हैं, वैसा आपको इष्ट देवता मिल जाते हैं। आप इष्ट देवता नहीं चुनते हैं, इष्ट देवता आपको चुनता है, ये याद रखें। तो मित्रों, भाव, विभोर और आनंद, इन तीनों चीजों को जब लगाओगे, एक स्ट्रांग इमोशन को घुसाओगे, उसको स्टीप करोगे इमोशन में, और अंततः क्योंकि आपका स्वरूप ही है दृष्टा और भोक्ता, तो भोक्ता की जो टेंडेंसी है वो सेंसेस के थ्रू सरेंडर करके होती है। गाने के मजे ले रहे हैं, आनंद जनरेट नहीं कर रहे हो तो कैसी भक्ति कर रहे हो। भक्ति में अगर लाउड, क्लैमर, अटेंशन सीकिंग, हल्ला नहीं है, थोड़ा सा सिरफिरा वाला आपका तत्व मौजूद नहीं है, तो फिर आप कैसी भक्ति कर रहे हैं। भक्ति ऐसी करें कि भोक्ता जो आपका इष्ट देव है बोलेगा ये कैसा पगला भक्त मुझे मिल गया है, इसको तो कुछ सूझता ही नहीं है मेरे अलावा, ये कैसा पागल आदमी मिल गया। ऐसा कर दो, भगवान को इमोशनली ब्लैकमेल क्या करो, क्यों नहीं आते हैं, क्यों अपने गरीब बच्चे को छोड़ रखा है। ऐसे भगवान के साथ बातें करो कि उनको ये खुद ही उनको लगे कि ये कैसा स्किज़ोफ्रेनिक पागल साइकोटिक भक्त है मेरा। और ऐसे भक्तों को जो थोड़े सिरफिरे होते हैं सबसे ज़्यादा पावर मिलता है, सबसे ज़्यादा उनके ऊपर उसका, उनका ब्लेसिंग्स आते हैं और उन पर दृष्टि ईश्वर की बनी रहती है। आप कभी भी अकेले नहीं हैं, आपका इष्ट देवता आपके साथ हर जगह हर समय मौजूद है। ये बात अगर आप मान लेंगे तो आपको सॉलिट्यूड, साइलेंस और अकेलापन कभी नहीं तड़पाएंगे। आप अकेलेपन में भी ईश्वर का रूप का स्मरण करेंगे और उसमें सूफी संत के जैसे आप रमे रहेंगे, आप रूमी बन जाएंगे। तो रम कर रूमी बन जाओ, यही भक्ति योग है। और भाव, विभोर और आनंद तीनों एलिमेंट्स को यूज करो, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तब आप भक्ति योग में बहुत आगे जाएंगे और आपको उसके रिजल्ट्स, आपकी लाइफ कैसे चेंज हो रही है वो भी देखेगी। ये नहीं कि वो आपका एक्सपेक्टेशन है, पर यही उसका आउटकम है कि डिवाइन रिजल्ट्स, कॉन्सिक्वेंसेस, आपकी लाइफ इजी हो जाएगी, आपके जो विघ्न हैं वो कट जाएंगे, आप एक अच्छा जीवन व्यतीत करेंगे, अंदर से सुख की अनुभूति करेंगे। और आपको चाहिए क्या? इंटरनल पीस, हैप्पीनेस मिल गया तो सब कुछ मिल गया। जय श्री राम।